Hello student, welcome to my channel shravan lecturer. धमाकेदार video में आप सभी का स्वागत है। आज के इस video में हम लोग Class 10 Math का जो एकदम मॉडल पेपर, यानी कि जैसे आपके board exam में पेपर आता है उसी प्रकार से हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर देना और आप लोगों के लिए इसी video में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी कई सारे हैं, आप लोग देख सकते हो, और अति लघुत्तरीय प्रश्न भी इसी video में डिस्कस करेंगे। जैसा मॉडल पेपर होता है, जितने प्रश्न होते हैं सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ लघुत्तरीय प्रश्न भी है एंड दीर्घोत्तरीय प्रश्न भी है, तो वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको बता दूं, इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं वेरी इंपॉर्टेंट है, जो आपके board exam में 100% आएगा, ठीक है। और मैंने जितना भी इसमें क्वेश्चन लिया है, चाहे आपका बहुविकल्पीय हो, चाहे अति लघुत्तरीय, चाहे लघुत्तरीय, दीर्घोत्तरीय, वो सारे कई बार board exam में आ चुका है। और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, बहुत छोटा सा, कि चैनल को सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। अगर आप लास्ट तक देखोगे तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि हमें अब मैथ में कोई पीछे नहीं कर सकता, क्योंकि ये वीडियो ऐसा बनाया भी जाएगा। तो यहाँ आपको पहले हम आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन समझाएंगे, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न आपको अच्छे से समझाया जाएगा। तो पहला प्रश्न आपके सामने लिखा हुआ है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, आइए पहले हम लोग पढ़ते हैं। किसी धनात्मक पूर्णांक p के लिए प्रत्येक धनात्मक विषम पूर्णांक का रूप होता है, यानी कि अब यहाँ आपको ये प्रश्न पढ़ना है और पहले यानी कि वास्तविक संख्या से ये रिलेटेड है। आपके ए ऑप्शन है पी, बी ऑप्शन है p plus one, C option है two P and D option है टू पी प्लस वन। अगर आपको नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा टू पी प्लस वन, यानी कि ये वाला आपका करेक्ट आंसर होगा टू पी प्लस वन। तो आप लोग हमेशा याद रखना, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप लोगों को याद रखना है तो ज़रूर याद रखना। नोट बना लो, अगर आप लोग नोट्स बना रहे हो तो अच्छी बात है, नहीं बना रहे हो तो भी आप बनाना स्टार्ट कर दो। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। अगला क्वेश्चन आप देखो क्या कह रहा है, यहां कह रहा है कि किसी तल में दी गई रेखा, दो रेखाओं, दो रेखाओं के लिए निम्न में से कौन सा संभव नहीं है। यानी कि किसी तल में दो रेखाएं के लिए निम्न में से कौन सा संभव नहीं है। आपके पास ए ऑप्शन है दोनों रेखाएं एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेद करेंगी, एंड ये देखो दोनों रेखाएं समांतर होंगी, ये सब आपका संभव है, क्योंकि अगर दो रेखाएं हैं तो दो रेखाएं एक दूसरे को आ, मतलब एक दूसरे के समांतर भी हो सकती हैं और प्रतिच्छेद भी कर सकती हैं, ठीक है, और दोनों रेखाएं संपाती भी हो सकती हैं, लेकिन दोनों रेखाएं प्रतिच्छेद करके करेंगी या, या समांतर होंगी, तो ये दोनों एक साथ नहीं हो सकता। तो ये आपका करेक्ट है, ये संभव नहीं है, ठीक है।
कि दोनों रेखाएं परिच्छेद भी करें और समांतर भी रहें। तो यहाँ से अगर आपको ये ये आपको समझ में आ गया तो अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने आ गया question number three. Question number three आपसे क्या कह रहा है कि एक द्विघात समीकरण है three x square minus six x plus k equal to शून्य। तो यहाँ आपको के का मान ज्ञात करना है। आपके ऑप्शन ए है थ्री, ऑप्शन बी है सिक्स, ऑप्शन डी सी है नाइन, ऑप्शन डी है ट्वेल्व। तो अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं, इसका आपको एक सूत्र पता होगा v square minus four a c equal to शून्य, ये आपको सूत्र पता होगा। अगर आपको नहीं पता है तो याद कर लेना। यहाँ बी स्क्वायर क्या है, ये जो सिक्स है आगे का, ये जो सिक्स है यही आपका बी स्क्वायर है, ठीक है। सिक्स आपका बी स्क्वायर है तो यहाँ माइनस सिक्स का आप वर्ग कर लो एंड माइनस आपका फोर है एंड ये जो है ये इसका जो आगे का है थ्री एंड यहाँ ए आपका के है इक्वल टू शून्य, तो यहाँ आपका छक्का छत्तीस हो जाएगा माइनस बारह के इक्वल टू शून्य और यहाँ हो जाएगा बारह के, इसको इधर समझ लो, इसको इधर, यानी कि दोनों पॉजिटिव रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ के बराबर छत्तीस बटे बारह यानी कि के का मान आपका हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो यहाँ से के का मान आपका थ्री आ चुका है और अगर आपको नहीं पता था तो बहुत अच्छी बात है, अब आपको पता चल गया होगा। यहाँ से के का मान है थ्री और यहाँ से आपका ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है और विथ एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, तैयार कर लेना। अगर आप तैयार कर लोगे तो काफी बेटर महसूस करोगे, ठीक है। तो यहाँ से I hope कि आपको तीन क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चौथा नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, आपको त्रिभुज से है कि त्रिभुज एबीसी यानी कि एबीसी रेखा एडी यानी कि ए एंड डी कोण वीएसी की अर्धवर्धक हैं, ये अर्धवर्धक यानी कि आधा आधा विभाजित करता है। तो जो वीडी होगा यानी कि वीडीए है और डीसी यानी कि डीसी का अनुपात होगा। आपके पास ए ऑप्शन है सिक्स अनुपात फाइव एंड बी ऑप्शन है फाइव अनुपात सिक्स एंड सी ऑप्शन है थ्री अनुपात टू एंड डी ऑप्शन है टू अनुपात थ्री। तो अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा, लेकिन आपको मैं एक ट्रिक बता दूं, इसका जो आपका सही आंसर होगा वो सिक्स आप यहाँ मान लो, यानी कि सिक्स और यहाँ फाइव मान लो, ये जो फाइव लिखा हुआ है ये सिक्स आप यहाँ ले लो और ये फाइव यहाँ ले लो और इसका मतलब सिक्स रेशियो फाइव आपका सही है, यानी कि सिक्स अनुपात फाइव ये आपका सही हो जाएगा। ये सिक्स यहाँ आ जाएगा, ये फाइव यहाँ आ जाएगा, ये दोनों बराबर होते हैं, तो इसीलिए आपका सिक्स रेशियो फाइव सही है, ठीक है। समझ में आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। अगर आपको छोटी सी भी दिक्कत हो तो बता देना, मैं आपको जरूर आपका दिक्कत सॉल्व करूंगा। ओके, तो यहाँ से आपको वीडियो पसंद आया कर तो लाइक कर दिया करो, क्योंकि आपका लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ज़्यादा वीडियो बनाने के लिए। तो एक्स अक्ष पर एक बिंदु जो बिंदुओं ए यानी कि ए का आपका निर्देशांक है दो कॉमा माइनस फाइव और v minus two comma six से समदूरस्थ हैं तो का निर्देशांक होगा। इसको आप सॉल्व कर लेना, मैंने कई बार ऐसा क्वेश्चन सॉल्व भी कराया है। अगर आपको सॉल्व करना नहीं आता है तो हमारे वीडियोज को देख सकते हो, कई सारे वीडियोज मैंने बना दिया है।
तो इसका मैं आपको करेक्ट आंसर बता देता हूँ, वो मैंने सॉल्व करके देखा था। तो ये है माइनस सेवन कॉमा शून्य, ये इसका निर्देशांक होगा। सॉल्व कर सकते हो और बहुत इजी भी है। यहाँ अगला देखो, यहाँ आपका त्रिकोणमिति से है और छह ऑब्जेक्टिव मैंने लिया है, board exam में छह आता है। टू टेन टू टेन तीस डिग्री बटे वन प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री बराबर है। यहाँ आपके ऑप्शन है, यहाँ ए है साइन साठ डिग्री, बी है कॉस साठ डिग्री, सी है टेन साठ डिग्री एंड डी है साइन तीस डिग्री। तो अब आप इसे कैसे निकालोगे, मैं आपको चलो निकाल कर समझा देता हूँ। सबसे पहले आप यहाँ ये याद होना चाहिए, टेन टू टेन तीस डिग्री बटे लिखा हुआ है वन प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री। अब यहाँ आपको टेन तीस डिग्री का मान पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको नहीं पता है तो भाई टेन तीस डिग्री का मान होता है one upon under root three, और अगर आपको नहीं पता है तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, याद करना का ट्रिक देख लेना, जो आपका टेबल है उसे याद करने का ट्रिक। और यहाँ आपका वही मान रहेगा वन प्लस वन बटे अंडर रूट थ्री टेन तीस डिग्री का मान होता है, लेकिन यहाँ आपको वर्ग करना है, ठीक है, क्योंकि ये भाई वर्ग है टेन का, ठीक है। तो यहाँ two upon under root three हो जाएगा। एंड यहाँ अब आप देखो, यहाँ आपका देखो वन प्लस वन बटे थ्री, अब इसी को आप सॉल्व कर लो, जो इतना आपके सामने दिख रहा है यही इतना आप सॉल्व कर लो और आपका आंसर आ जाएगा। कैसे सॉल्व करोगे मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। यहाँ आपका दो बटे अंडर रूट थ्री है और यहाँ देखो तीन एकम तीन एक चार, चार बटे थ्री हो गया, ठीक है। चलो इसका गुणा इससे कर लो, बाहर का बाहर का, अंदर से अंदर का, यानी कि ये कितना हो जाएगा सिक्स बटे फोर रूट थ्री, दो से कट कर दो, देखो आप बराबर लगाते रहिए, दो यानी कि थ्री एंड यहाँ हो जाएगा टू हो जाएगा ना, तो यहाँ आपका हो जाएगा थ्री बटे टू रूट थ्री। अभी भी आपका एक छोटा सा और है, अब इतना पर सही है, लेकिन इसी थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, इसी थ्री को हम under root three into under root three लिख सकते हैं, क्योंकि ये दो अंडर रूट से मिलकर बना है, यहाँ अंडर रूट थ्री और यहाँ से ये कट जाएगा, तो यहाँ से आपका बराबर आएगा अंडर रूट थ्री बटे दो, और अंडर रूट थ्री बटे दो साइन साठ डिग्री का मान होता है, ठीक है, साइन साठ डिग्री का मान। तो थोड़ा लॉन्ग है लेकिन समझना बहुत इजी है, ठीक है। तो साइन साठ डिग्री का मान यही होता है, तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ से मैंने जितने ऑब्जेक्टिव थे वो समझा दिया, अगर आपको समझ में आया हो तो अच्छी बात है, नोट कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नया हो सब्सक्राइब कर लेना। चलो फिर हम लोग देखते हैं अतिलघुत्तरीय प्रश्नों को। देखो सभी प्रश्नों को आपको समझना है, जितनी चीज़ें बताई जा रही हैं उन सबको अच्छे से समझो, कोई दिक्कत है नहीं, बहुत ईजी है सारे क्वेश्चन, लेकिन हाँ आपकी board exam के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन मैंने देखा है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ आपको संगत और असंगत बताना है। ये आपके इस टाइप के क्वेश्चन एनसीईआरटी बुक में बहुत हैं, तो आपको ये भाई याद रखना है कैसे संगत और असंगत वाला क्वेश्चन लगेगा। तो आओ फिर देखते हैं।
तो यहाँ पहले क्वेश्चन को पढ़ो, आखिर लिखा क्या है, ठीक है। लिखा है ज्ञात कीजिए कि रैखिक समीकरण का युग्म जो है two x minus three y equal to eight और फिर आपका four x minus six y equal to nine संगत है या असंगत। तो सबसे पहले जो आपका समीकरण दिया हुआ है उसे नीचे लिख लो स्पष्ट रूप से। यहाँ थ्री वाई है एंड माइनस ये आप जो ये आठ लिखा हुआ है इसे आप इस तरफ ट्रांसफर कर लो, तो उधर है प्लस में तो इधर हो जाएगा माइनस में, कुल मिला के आपको बराबर जीरो कर लेना है, ठीक है। फिर उसको भी ऐसे लिख लो four x minus six y and ये माइनस नाइन कर लो इक्वल टू शून्य। ये आपको पता चल गया कैसे मैंने किया और आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ आप बताओ कि ए वन क्या है इसमें, we one क्या है, ए टू क्या है, ए वन क्या है, ए टू क्या है, we one क्या है, we to क्या है, ये आपको पता है कि नहीं। इसमें अब आपको पता होगा कि ए वन क्या है। पहले आप एक काम कर लो, इनकी तुलना करते हैं। देखो एक छोटा सा समीकरण है, इनकी तुलना, इनकी तुलना हम किससे करेंगे, A one x plus B one y plus C one और बराबर जीरो, और तथा A two x plus B two y plus C two बराबर जीरो। इसी से तुलना करने पर, से तुलना करने पर ये एक प्रकार से लिखो या ना लिखो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लिख दो करने से। तो तुलना करने से आपको क्या होगा कि अगर आप इससे तुलना करोगे तो यहाँ ए वन जो है यही ए वन यहाँ लिख दूँ, ए टू आपको ए टू ये है। अब आपको मैं समझाता हूँ कैसे लिखना है। यहाँ जो ए वन है वो बराबर है दो के, ये आपका ए वन है जो आगे का है, ठीक है, एक्स को छोड़कर ये आपका आगे का ए वन है। और यहाँ जो ए टू है देखो बहुत ईजी होता है, ए टू आपका ये है तो ये फोर है। अब देखो we one क्या है, अब आप बताओ जल्दी से we one क्या है। We one आपको पता चल गया होगा क्या है, ये जो माइनस थ्री है, देखो माइनस और प्लस जो है साथ में उसे लेकर लिखा जाएगा। We to क्या है, माइनस सिक्स है, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। एंड सी वन क्या है, सी वन है माइनस एट और सी टू क्या है, सी टू है माइनस नाइन। अब आपको एक बात समझा दें कि यहाँ अब आप कैसे लिखोगे। अब देखो यहाँ मैं लिखूंगा ए वन बटे ए टू, ठीक है। अब ए वन बटे ए टू यानी कि दो बटे चार, यानी कि अगर इसे कट करोगे वन बटे टू, यानी कि आपको ए वन बटे A two one upon two मिला। अब बी वन बटे बी टू देखो, we one बटे V two equal to minus three बटे माइनस सिक्स, माइनस से माइनस कट गया वन से एंड ये आपका कट गया दो से, यानी कि ये भी एक बटा दो मिला, यानी कि ए वन बटे A two one upon two और बी वन बटे बी टू भी वन अपान टू है। अगर C one upon C two मिल जाए तब तो अच्छा ही हो जाए, लेकिन C one upon C two ये नहीं मिलेगा, एट बटे नाइन। तो मैंने आपको जब पढ़ा रहा था, क्या पढ़ा रहा था, एक पूरा फार्मूला का वीडियो, तो उसमें बताया था कि ए वन अगर बटे ए टू है बराबर है we one बटे we to और is not equal to C one बटे सी टू, यानी कि सी वन बटे सी टू के बराबर नहीं है। आप देख सकते हो सी वन बटे सी टू बराबर नहीं है, तो यहाँ आप क्या लिखोगे, ये संगत है या असंगत। तो अब आपको मैं बता दूं ये जो दिया गया समीकरण युग्म है ये असंगत है, अगर ये इसके बराबर ना हो तो जो समीकरण है, समीकरण है, समीकरण युग्म जो है, समीकरण युग्म असंगत है। क्या है, असंगत है। तो चलो भाई ये आपको समझ में आ गया, ये आपको समझ में आ गया कि संगत है या असंगत, तो आपको समझ में आ गया कि ये असंगत है, ठीक है, समझ में आ गया ना। आपके बुक का सबसे हार्ड गुणनखंड मैंने लिया है, सबसे हार्ड जो आपके बुक में है कि गुणनखंड विधि से हल कीजिए, और जो स्टूडेंट इस समीकरण को हल कर लेगा, इस गुणनखंड को हल कर देगा, तो वो I hope कि गुणनखंड को अच्छे से जानता है। देख लीजिए थ्री एक्स स्क्वायर यहाँ minus two under root six x plus two equal to शून्य। अब इसे आप कैसे हल करोगे, अगर आपको पता है तो अच्छी बात है, मैं तो ये कह रहा हूं कि बहुत अच्छी बात है, और अगर आपको नहीं पता है तो भी कोई दिक्कत नहीं, पता चल जाएगा, ठीक है। तो फिर हम लोग सबसे पहले देखो यहाँ आपको समीकरण अच्छे से नोट कर लेना है, three x square minus two under root six x plus two equal to शून्य। देखो अगर आपका ये जो इसका इससे गुणा कर लिया जाता है अपने मन में, गुणा नहीं मतलब अपने मन में, तो ये सिक्स है, तो अब आपको ऐसा युग्म बनाना है, ऐसा जोड़ा बनाना है कि जोड़ने घटाने पर टू अंडर रूट सिक्स आए, टू अंडर रूट सिक्स आए, लेकिन गुणा करने पर सिक्स आए, केवल सिक्स आए। तो कैसे बनाओगे मैं आपको बताता हूं। यहां अगर under root six plus under root six है, अगर इसे जोड़ोगे तो टू अंडर रूट सिक्स हो जाएगा, लेकिन अगर आप गुणा करोगे तो ये हो जाएगा छह के बराबर, तो यही आपका युग्म बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ आप क्या करो, कोई दिक्कत है नहीं, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो भी समझ में आ जाएगा। यहाँ आप ब्रैकेट में लिखो under root six plus under root six, इसे मैंने तोड़ दिया, and plus two equal to शून्य। समझ में आया, कोई दिक्कत तो नहीं है। बस अब आपको कुछ नहीं करना, यहाँ से आप अंडर रूट सिक्स हो जाएगा सिक्स एक्स, और यहाँ minus under root six x plus two equal to शून्य। अब यहाँ से थ्री कॉमन ले लो, नहीं थ्री तो नहीं कॉमन लिया जाएगा, क्यों, यहाँ आपको कॉमन लेना है भैया, पूरा अंडर रूट थ्री एक्स ही कॉमन लेना है पूरा। यहाँ मैं थोड़ा सा इसे एक्स कर लो, यहाँ अंडर रूट थ्री कर लो, ठीक है। अगर आप under root three x common लोगे तो यहाँ केवल बचेगा अंडर रूट थ्री एक्स, क्योंकि भाई देखो समझना, मैं आपको सब कुछ समझाता हूँ। यहाँ अगर यहाँ दो अंडर रूट में होते हैं, अगर केवल थ्री लिखा हो तो वो under root three into under root three का कंबाइन होता है, लेकिन अगर आप एक को हटा लोगे तो केवल अंडर रूट थ्री ही बचेगा। अब यहाँ से अंडर रूट थ्री एक्स ले लिए हो तो यहाँ से क्या बचेगा, क्या बचेगा, यहाँ से अंडर रूट थ्री एक्स ले लियो तो यहाँ से क्या बचेगा, केवल अंडर रूट टू बचेगा।
अब यहाँ से आपको क्या कॉमन लेना है, यहाँ से अब आप कॉमन ले लो अंडर रूट टू, और अगर आप अंडर रूट टू कॉमन लोगे तो यहाँ आपका बचेगा यहाँ under root three x and minus, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा under root two equal to शून्य। समझना, ये अगर ये दोनों बीच में, जो ये दोनों बीच में हैं, ये दोनों बराबर हो तो आपका गुणनखंड समझ लो सही हो रहा है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ under root three x minus under root two, ठीक है, ये हमें मिला, और अंडर वाला भी यही है under root three x minus under root two equal to शून्य। अब भैया सभी यही मिले हैं, तो यहाँ से अगर आप x का मान निकालना चाहो तो under root three x minus under root two equal to शून्य रख दो, इधर भी यही कर दो under root three x minus under root two equal to शून्य, दोनों मूल आपके निकल आएंगे। यहाँ से आप under root three x equal to, वैसे आपके बराबर मूल रहेंगे, ये टू है, देखो ये प्लस माइनस में है तो इधर जाएगा प्लस में बराबर के उधर, और इधर भी देख लो अंडर रूट थ्री एक्स बराबर ये माइनस में है, इधर जाएगा प्लस में हो जाएगा। यहाँ से x बराबर आपका मिलेगा under root two, under root two बटे थ्री, यानी कि दोनों अंडर रूट में है तो हम ऐसा लिख सकते हैं। और यहाँ से x बराबर अंडर रूट टू बटे अंडर रूट थ्री, बस आपका यही दोनों जो है ना, यही दोनों आपके मूल हो जाएंगे, यही दोनों आपके मूल हो जाएंगे। और आपका दोनों मूल आ चुका है, यानी कि जो इस समीकरण के मूल हैं, यानी कि मूल आपके हैं वो हैं अंडर रूट टू बटे थ्री, अंडर रूट टू बटे थ्री, बस यही आपके सही है। तो यहाँ से आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट था इसलिए मैंने आपको सोचा कि समझा दिया जाए, और I hope कि आपको समझ में भी आ गया होगा। आपका तीसरा नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। तीसरा नंबर क्वेश्चन आप लोग देखो, तीसरा नंबर क्वेश्चन आप देखो, यह भी अति लघुत्तरीय ही प्रश्न है, क्योंकि मैं आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है वो सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन आप देखो, सबसे पहले पढ़ लो आपको करना क्या है, फिर मैं आपको इसको सॉल्व कराता हूँ, ठीक है। चलो फिर हम लोग देख लेते हैं क्या है इसमें। लिखा क्या है कि एनसीईआरटी का क्वेश्चन है और वेरी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है कि आपके board exam में आ जाए, तो आप लोग सीरियसली पढ़ो, जो पढ़ो अच्छे से पढ़ो, ठीक है। उस त्रिभुज का केंद्रक ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष seven comma five and five comma seven और माइनस थ्री कॉमा थ्री हैं। अब इसका आपको केंद्र यानी कि केंद्रक का निर्देशांक ज्ञात करना है कि त्रिभुज की केंद्रक ज्ञात कीजिए, यानी कि केंद्रक का हमें निर्देशांक ज्ञात करना है। तो क्या निर्देशांक आएगा अभी आपको मैं बताता हूं। सबसे पहले आपको ये पता है कि यहाँ जो भी चीजें आगे होती हैं, ये x1 है, ये x2 है, ये x3 है, और ये पीछे वाला y1 है, पीछे वाला y2 है, पीछे वाला y3 है। तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अब आपको मैं बता दूं यहाँ आपका x1 कितना है, चलो बताओ फटाफट बताओ। यहाँ x1 seven है, एंड एक्स टू कितना है, एक्स टू आपका फाइव है, ठीक है। यहाँ आपको समझ में आया। अब बता दो भैया एक्स थ्री कितना है, एक्स थ्री माइनस थ्री है। अब वाई वन कितना है, वाई वन आपका यहाँ देखो फाइव है एंड वाई टू कितना है, वाई टू आपका सेवन है एंड वाई थ्री कितना है, थ्री है। बस इतना ही तो आपको करना था। ये चीज़ें आपको पता चल गई। अगर X one, X two, Y one, Y two ये सारी चीज़ें अगर आपको पता चल गई तो आपका सॉल्व हो जाएगा। यहाँ जो एक्स, यहाँ मैं ब्लैक से लिख देता हूँ क्योंकि एक जैसा हो जाएगा। यहाँ अब आपका केंद्रक का जो सूत्र होता है केंद्रक के निर्देशांक का, x बराबर आपका होता है x one plus x two plus x three. देखो एक्स थ्री तक ही है, अगर फोर होता तो एक्स फोर भी प्लस लिख देते, ठीक है। तो यहाँ अब आप यहाँ बटे में आपका एक दो तीन है तो तीन रख दो। अब यहाँ आप कॉमा लगाओ या फिर आप हाँ कॉमा लगा लो, या फिर आप चलो बरा, बराबर या फिर कॉमा लगाओ। यहाँ y बराबर आपका y one plus y two plus y three बटे थ्री। अब जब दोनों का निकला जाए x और y का तो फिर आपको पूरा मान मिल जाएगा। यहाँ x बराबर आपका एक्स वन कितना है, सेवन है, प्लस एक्स टू फाइव है एंड ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, थ्री है बटे थ्री है। एंड y कितना है, y आपका है वाई वन है आपका फाइव है प्लस सेवन है प्लस थ्री है बटे थ्री है, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई दिक्कत हो तो आप लोग बता दो, वैसे I hope कि कोई दिक्कत नहीं होगा। यहाँ x बराबर यहाँ तो सात पाँच बारह, बारह में से नौ गए, नौ तीन बारह, ठीक है, और थ्री एंड यहाँ y बराबर है यहाँ सात पाँच बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह बटे थ्री। इन सबको कट कर दो, यानी कि तीन आएगा x का मान और इसका मान आएगा फाइव, यानी कि x कॉमा वाई का मान जो है वो है थ्री कॉमा फाइव और यही आपका निर्देशांक है, निर्देशांक है, ठीक है, निर्देशांक है, बस यही केंद्रक का निर्देशांक है, ठीक है। तो ये आपका केंद्रक का निर्देशांक ऐसे निकलता है और I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। बहुत इजी क्वेश्चन था, थ्री कॉमा फाइव आपका केंद्रक का निर्देशांक हो चुका है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख लो। अगला क्वेश्चन आपके सामने है कि यदि टेन टू ए बराबर कॉट ए माइनस अट्ठारह डिग्री है और जहां टू ए, टू ए क्या है, एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। हमें ए का मान ज्ञात करना है, तो ए का मान कैसे ज्ञात करोगे अभी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। कुछ करना नहीं है, आपको यहाँ पहले क्वेश्चन को जो आपका लिखा हुआ है उसे नीचे ले लो। Tan two A equal to cot A minus अट्ठारह डिग्री, ये आपका लिखा हुआ है और हमें ए का मान ज्ञात करना है, यानी कि यहाँ से ए का मान हम ज्ञात कर सकते हैं।
लेकिन अब आप ए का मान कैसे ज्ञात करोगे, ये जो टेन टू ये लिखा हुआ है इसे हम लोग लिख सकते हैं कॉट नब्बे माइनस थीटा, और कॉट नब्बे माइनस थीटा जो होता है वो टेन थीटा होता है। तो थीटा यहाँ टू ये है और बराबर यहाँ भी कॉट लिखा हुआ है और ए माइनस अट्ठारह, अट्ठारह है, अट्ठारह डिग्री। चलो इतना तो आपको समझ में आ गया। अब आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से कॉट को कॉट को भैया उड़ा दो गोली से, और यहाँ बचेगा आपका केवल नब्बे minus two A equal to A minus अट्ठारह। इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। अब अगर इस इधर देखो, इसको इधर ले जाओ, इसको इधर, लाइक इस मेरे कहने का अर्थ क्या है कि यहाँ आपको देखो समझना, इसको आप इधर लेकर चले जाओ, यानी कि यहाँ माइनस टू ये है और ये इधर आ जाएगा तो ये ए हो जाएगा माइनस ए, क्योंकि इधर प्लस में और इधर माइनस अट्ठारह है एंड माइनस नब्बे हो जाएगा। तो यहाँ माइनस थ्री ए हो जाएगा और बराबर ये माइनस एक सौ आठ हो जाएगा, एक सौ आठ माइनस एक सौ आठ और ये बराबर माइनस एक सौ आठ बटे में माइनस थ्री। अब यहाँ से आपका कट जाएगा, ए का मान आपका आएगा छत्तीस डिग्री। बस ए का मान आपका छत्तीस डिग्री का आ गया और हमें ए का मान ही ज्ञात करना था। बस ए का मान हमें छत्तीस डिग्री मिलेगा और बहुत ज़्यादा इजी था चौथा नंबर क्वेश्चन। तो यहाँ से मैंने आपको अति लघु चार क्वेश्चन समझा दिया है और अगर आपको समझ में आ गया हो तो अच्छी बात है। चारों मैंने बहुत जो वेरी इंपॉर्टेंट है board exam की दृष्टि से वही समझाया है और I hope कि आपको समझ में भी आ गया होगा। ठीक है, तो चलो फिर हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्नों को देखते हैं। तो अब हम लोग देखेंगे लघु उत्तरीय प्रश्नों को, जो आपका लघु उत्तरीय प्रश्न है और ये आपके board exam के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपसे एक बात पूछता है कि सिद्ध कीजिए अंडर रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, सिद्ध कीजिए अंडर रूट टू एक अपरिमेय संख्या है। Under root two and under root five इन दोनों को मैंने करा दिया है ऑलरेडी, अगर आप नहीं देखे हो तो देख लेना। आप बाईस shravan lecturer लगाकर सिद्ध कीजिए अंडर रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, बाईस shravan lecturer आपको हमारा वीडियो मिल जाएगा। और यहाँ हमें जो इंपॉर्टेंट चीज हमें करना है वो है कि दर्शाइए कि जो फाइव माइनस रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या है, ये इंपॉर्टेंट है लघु उत्तरीय के लिए। और हाँ, आपके board exam में हो सकता है कि आए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो बहुत आसान तरीके से हम आपको समझाएंगे और आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा कि आपको ना समझ में आए। सबसे पहले अगर आपको अपरिमेय सिद्ध करना है तो ये आपको सबसे पहले समझा दूं कि अपरिमेय है, अपरिमेय है, लेकिन हमें सिद्ध करना है, दिखाना है, ठीक है, बोलने से नहीं होगा। तो यहाँ आपको मानना पड़ेगा इसका विपरीत, यानी कि आपको मानना पड़ेगा माना five minus under root three एक परिमेय संख्या है। लाइक आपको इसे परिमेय संख्या मान लेना है, परिमेय संख्या है। और अगर आपने परिमेय संख्या मान लिया तो अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ जो आप इसे लिख सकते हो, यानी कि five minus under root three को परिमेय संख्या को p अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है। लेकिन यहाँ आपका एक शर्त होता है कि यहाँ जो आपका हो, यानी कि ए अपान बी के रूप में लिख सकते हो, यहाँ आप ए अपान बी के रूप में लिख दो, कोई दिक्कत नहीं। देखो पी अपान क्यू या ए अपान बी कोई दिक्कत नहीं है, आप यहाँ ए अपान बी के रूप में लिख दूं, दोनों आपके सही हैं, चाहे आप पी अपान क्यू के चाहे ए अपान बी। मैंने ए अपान बी इसलिए लिया कि हो सकता है कि आपको ज़्यादा बेटर समझ में आए, बट यहाँ जो ये वी है नीचे वाला, ये v is not equal to शून्य, यानी कि v zero के बराबर नहीं होना चाहिए। V किसके बराबर नहीं होना चाहिए, जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। अब समझो यहाँ आपका क्या है कि यहाँ आपका है फाइव, ठीक है, पहले मैं एक बार इसे अच्छे से नोट कर लूं, बराबर ए अपान वी, ठीक है, ये हमारा है। अब इस चीज को, ये जो आपका लिखा हुआ है, इस चीज को मैं इधर ले आऊंगा, इस चीज को उधर ले जाऊंगा, यानी कि minus five a upon b minus में, यानी कि इधर प्लस में है, और बराबर ये माइनस अंडर रूट थ्री है तो इधर जाएगा प्लस अंडर रूट थ्री हो जाएगा। ये हमारा हुआ। और इससे हम लिख सकते हैं भाई, क्या लिख सकते हैं, आगे अंडर रूट थ्री को कर सकते हैं एंड ये five minus a upon v लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते, ऐसा भी लिख सकते हैं ना। बस इतना अगर आपको समझ में आ गया तो समझो पूरा पूरा कथा समझ में आ गया। देखो अब इतना करने के बाद यहाँ आपको लिखना है कि आपको बढ़िया से लिखना है कि चूंकि चूंकि जो ए और वी हैं, जो यहाँ ए हैं और वी हैं, क्या है, पूर्णांक हैं, क्या है, पूर्णांक हैं। ये तो आपको पता है कि ए और बी पूर्णांक हैं, इसलिए इसलिए जो है आपका ये जो five minus a upon v क्या है, एक परिमेय संख्या है, एक परिमेय संख्या है। अगर भाई ये तो आपका परिमेय संख्या है, वास्तव में ये आपका परिमेय संख्या है जो मैंने लिखा है, ठीक है। तो चलो फिर अगर ये परिमेय संख्या है, अभी आपको पूरा समझ में आ जाएगा जो मैं कह रहा हूं। अगर ये इतना परिमेय संख्या है तो इसको तो मैंने इसके बराबर लिख दिया है, अंडर रूट थ्री भी तो इसी के बराबर है, और अगर ये परिमेय संख्या है तो अंडर रूट थ्री भी परिमेय संख्या होगी, अर्थात जो अंडर रूट थ्री एक परिमेय संख्या है, अगर ये इसके बराबर है, अगर मैं इस चीज को बराबर लिख रहा हूं तो ये जो है वही ये भी हैं। अगर इनके पास पांच रुपए हैं तो इनके पास भी पांच ही रुपए होंगे, तभी मैंने बराबर लिखा है। तो अगर ये परिमेय संख्या है तो ये भी परिमेय संख्या है, परंतु इससे यानी कि अगर अंडर रूट थ्री भी एक परिमेय संख्या है तो परंतु इससे इस तथ्य का विरोधाभास प्राप्त होता है, क्योंकि जो अंडर रूट थ्री वास्तव में देखा जाए तो एक अपरिमेय संख्या है, वास्तव में क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। तो अतः आप लिख सकते हो पूरा निष्कर्ष, अतः यह निष्कर्ष निकलते हैं कि जो फाइव माइनस रूट थ्री है एक अपरिमेय संख्या है। बस सिद्ध हो गया। कैसे आप लोग सिद्ध करते हो, बहुत इजी है। तो यहाँ से five minus under root three एक अपरिमेय संख्या, और अगर आप ऐसे लिख दोगे तो आपको एग्जामिनर फुल मार्क देगा। देखो बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कुछ दूसरे टाइप से लगाते हैं, लेकिन नहीं, आप कई टाइप से लगा सकते हो, लेकिन यह सबसे सरल तरीका है। अब आप इससे भी सरल तरीका नहीं पाओगे। तो यहाँ आपका दूसरा लघुत्तरीय प्रश्न आ चुका है, एनसीईआरटी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है।
तो इसे भी आप लोग समझ लो ताकि आप लोगों का जो भी कंफ्यूजन है सब कुछ दूर हो जाए, ठीक है। तो इसे आइए हम आपको समझा देता हूँ सब कुछ, कोई दिक्कत है नहीं, आप लोगों को सब कुछ समझ में आ जाएगा। ये आपका बहुत इजी क्वेश्चन है नहीं, लेकिन हाँ इजी आपको लगने लगेगा अगर एक बार समझोगे तो। देखो लिखा क्या है कि ऐसी दो संख्या ज्ञात कीजिए जिनका योग 27 है और गुणनफल कितना है 182 है। बस एक समीकरण बनेगा अभी आपका द्विघात समीकरण, उसे आप सॉल्व कर लोगे फिर आपका सब कुछ समाप्त हो जाएगा। तो सबसे पहले आप फटाक से मान लो कि माना एक संख्या, माना एक संख्या, हमें दो संख्याएं ज्ञात करनी है, तो अगर आप एक संख्या मान लोगे तो आपको दूसरी संख्या पता चल जाएगा, अभी आपको पता चल जाएगा, अभी दूसरी संख्या भी पता चलेगा। माना एक संख्या जो है बराबर x है, तो अगर एक संख्या x है और दोनों का योग जो है, दोनों का योग 27 है, तो दूसरी संख्या क्या होगी? थोड़ा सा माइंड लगाओ जल्दी से, आप लोग थोड़ा सा माइंड लगाओ और बताओ दूसरी संख्या क्या हो सकती है। भैया हो अगर कुल है 27 तो कुल 27 में से हम पहली संख्या को घटा लेंगे, दूसरी संख्या ऑटोमेटिक निकल आएगी कि नहीं। अगर पहली संख्या x है तो हम दूसरी संख्या यानी कि कुल योग में से पहली संख्या को घटा लेंगे, दूसरी संख्या निकल आएगी। बस इतना आपको करना है। अब क्या करना है, इतना आपको पता चल गया। तब संख्याओं का गुणनफल, तब संख्याओं का गुणनफल यानी कि हमें संख्याओं का क्या करना है, गुणनफल करना है, यानी कि पहली संख्या और दूसरी संख्या। अब देखो आप लिख दो परंतु दो संख्याओं का गुणनफल, परंतु दो जो संख्याएं हैं, संख्याओं का गुणनफल, जो दो संख्याओं का गुणनफल है वो है एक सौ बयासी है कि नहीं है, एक सौ बयासी। तो अगर यहाँ आप दोनों संख्या का गुणनफल करोगे, लाइक यहाँ x एक संख्या है और 27 माइनस एक्स ये दूसरी संख्या, और ये कुल मिला के एक सौ बयासी है, है एक सौ बयासी। अब आपका यहाँ हो जाएगा ये सत्ताईस एक्स हो जाएगा और माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा बराबर एक सौ बयासी। अब इसे आप व्यवस्थित कर लो लाइक अपने अपने हिसाब से, लाइक इसे आप इधर ट्रांसफर कर लो, यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस हो जाएगा, आपको इसके प्लस करना है, लाइक मैं इसे बराबर के इधर ट्रांसफर कर लेता हूँ इस टाइप का, तो ये आपका माइनस से प्लस हो जाएगा, और यहाँ सत्ताईस एक्स जो है इधर जाएगा तो माइनस सत्ताईस एक्स हो जाएगा, और ये ऑटोमेटिक इधर है ही तो ये प्लस एक सौ बयासी हो जाएगा और बराबर जीरो। बस इसी समीकरण को आप सॉल्व करोगे, द्विघात समीकरण है, बस आपका निकल आएगा। तो अब आपको मैं सॉल्व करके दिखाता हूँ। जोड़ने घटाने पर 27, गुणा करने पर एक सौ बयासी। तो अगर आपको फैक्ट जो आपका युग्म है, ठीक है, जोड़ा अगर पता हो तो अच्छी बात है, नहीं पता है तो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ अगर 14 में 13 जोड़ोगे तो ये कितना हो जाएगा, पहले जोड़ के देख लेते हैं, चौदह प्लस तेरह यानी कि तेरह नौ छब्बीस एक सत्ताईस, हाँ सही है सत्ताईस, और अगर इसे गुणा करोगे तो एक सौ बयासी हो जाएगा, ठीक है, यहाँ एक सौ बयासी हो जाएगा।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ आप देखो, यहाँ एक्स स्क्वायर है माइनस ये चौदह एक्स हो गया एंड माइनस तेरह एक्स एंड प्लस एक सौ बयासी बराबर जीरो। अब यहाँ एक्स स्क्वायर माइनस नहीं, अब कॉमन ले लो, क्या दोबारा क्या लिखें, यहाँ से एक्स कॉमन ले लो तो यहाँ एक्स माइनस चौदह बचेगा और यहाँ से माइनस तेरह कॉमन ले लो तो यहाँ एक्स माइनस चौदह बचेगा बराबर जीरो। और मैंने आपको बताया अगर ब्रैकेट के अंदर दोनों बराबर हैं तो आपका सही है, तो यहाँ आपका आएगा एक्स माइनस तेरह एंड एक्स माइनस चौदह बराबर जीरो। अब हमें देखो यहाँ एक्स माइनस तेरह इक्वल टू शून्य लिखो और एक्स माइनस चौदह इक्वल टू शून्य लिखो। यहाँ x बराबर तेरह आएगा और यहाँ x बराबर चौदह आएगा। तो यहाँ भैया दोनों का आपका संख्या का मान पता चल चुका है। या फिर पहली संख्या तेरह मान लो, दूसरी संख्या आप चौदह मान लो, या फिर पहला संख्या चौदह मान लो, दूसरी संख्या तेरह मान लो, कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ आप लिख दो यदि, यानी कि अब यहाँ मेरे समझाने का अर्थ समझो, यहाँ पहली संख्या तेरह अथवा चौ मतलब चौदह अथवा तेरह मान सकते हो। तो यहाँ पूरा समझाने का अर्थ मेरा क्या है अभी आपको समझ में आ जाएगा। अगर आप यदि पहली संख्या आप फोर्टीन मानते हो तो दूसरी संख्या आपको थर्टीन मानना पड़ेगा, और अगर आप पहली संख्या थर्टीन मानते हो तो दूसरी संख्या आपको फोर्टीन लेना पड़ेगा। तो यही आपका हो गया। तो पहली संख्या चाहे चौदह मानो चाहे तेरह, और पहली या फिर पहली संख्या आप चौदह मान लो दूसरी संख्या तेरह, बस ये आपका हो गया। तो ये आपको दूसरे आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और I hope कि आपको समझ में भी आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं। अब आपका लास्ट आपका दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हम लोग सॉल्व कर लेते हैं, फिर आपका ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका वीडियो जो है वो खत्म हो जाएगा। तो ये आपके वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो कैसे सॉल्व करोगे आइए हम लोग सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले आप क्वेश्चन को पढ़ो कि एक मीनार के पाद बिंदु से एक भवन के शिखर का उन्नयन कोण, उन्नयन कोण जो है वो 30 डिग्री है और भवन के पाद बिंदु से एक मीनार के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है। यदि मीनार का ऊंचाई कुल है 50 मीटर तो भवन की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। लिखा है कि जैसे एक मीनार है, एक भवन है और भवन की ऊंचाई जो है ज्ञात करना है, मीनार की ऊंचाई 50 मीटर है। तो पहले हम लोग एक फिगर के द्वारा समझेंगे, वो अभी आपको समझ में आएगा। देखो ये आपका मीनार है, यानी कि जो एवी है ये मीनार है एवी, और यहाँ सीधा लिखा हुआ है कि यदि मीनार जो है ये 50 मीटर ऊंचा है, यानी कि 50 मीटर ऊंचा है, ठीक है। और इसे हम x मान लेते हैं क्योंकि भवन की ऊंचाई हमें ज्ञात ही करना है, तो इसे आप CD नाम दे दो और इसे हम x metre मान लेते हैं क्योंकि हमें इसे ज्ञात करना है। और वेरी इंपॉर्टेंट ये है कि इसका जो इससे मिलाना है और इसका इससे मिलाना है। लाइक आपको इसका जो ये आपका भवन का शिखर है इसको आपको इसके पाद बिंदु से मिलाना है और इसका इससे मिलाना, कुछ इस प्रकार से डायग्राम बनेगा। इसका मैंने इससे मिला दिया, इसके पाद बिंदु से, इसका इसके पाद बिंदु से, और ये आपका बीच से मिला दिया गया। बस पूरा आपका तैयार हो चुका है। अब आपका जो ये है, यहाँ आप समझ लो कि शिखर यानी कि भवन के शिखर का उन्नयन कोण, यानी कि जो भवन का शिखर का उन्नयन कोण है वो 30 डिग्री है, 30 डिग्री है, ठीक है, सभी को अभी समझ में आ जाएगा। और भवन के पाद बिंदु से मीनार का शिखर का उन्नयन कोण, ये आपका उन्नयन कोण जो है ये 60 डिग्री है, 60 डिग्री है, ठीक है, ये 60 डिग्री है या 30 डिग्री है। और आपको समझ में आ गया 50 मीटर है और सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ मैंने नाम भी दे दिया। तो यहाँ आपको लिखना है अकॉर्डिंग टू आपने जैसा चित्र बनाया है फिगर, वैसे आपको लिख लेना है। जैसा कि मैंने लिखा है, माना ए वी एक मीनार है, यहाँ मेरा ए वी जो है एक मीनार है जिसकी ऊंचाई 50 मीटर है, इसकी ऊंचाई ये देख सकते हो 50 मीटर है। एंड मीनार से पाद बिंदु से भवन का उन्नयन कोण, यानी कि मीनार के, मीनार, मीनार के पाद बिंदु से उन्नयन कोण साठ तीस डिग्री है, केवल 30 डिग्री। और भवन के आधार के बिंदु से सी का मीनार का उन्नयन कोण 60 डिग्री है। कुल मिला के मीनार का उन्नयन कोण 60 डिग्री है और ये भवन का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। तो भवन की ऊंचाई हमें एक्स का मान ज्ञात करना है। तो अब आप कैसे ज्ञात करोगे, बहुत ईजी है, अगर आपको नहीं पता है तो आइए हम लोग ज्ञात करते हैं। सबसे पहले आपको जो समकोण त्रिभुज है, समकोण सॉरी समकोण त्रिभुज ए वी सी में, यानी कि ए वी सी में, ठीक है, ए वी सी में हमें क्या करना है, आपको पता है कि टेन, टेन सी यानी कि टेन सी यानी कि सी का मान आप मान रख दो 60 डिग्री, टेन 60 डिग्री इक्वल टू आपको करना है, यहाँ ए वी है बटे बी सी है, ए वी है, ए वी बटे वी सी है, ठीक है, वी सी है। तो अभी हमारा वी सी का मान भी नहीं पता है, अभी बी सी का मान निकालोगे तब पता चलेगा। यहाँ आपका देखो, यहाँ टेन साठ डिग्री का मान कितना होता है, अंडर रूट थ्री होता है, और ए बी का मान है 50 मीटर, और ये आपका वी सी ही रहेगा, वी सी ही, और यहाँ आपका जो है आपका वी सी इक्वल टू पचास, यहाँ वी सी इक्वल टू पचास अंडर रूट थ्री मीटर। यहाँ से हमारा जो ये बी सी आया है ये पचास अंडर रूट थ्री मीटर आया है, ठीक है, समझ में आया, पचास अंडर रूट थ्री मीटर। और अगर हमें वी सी का मान पता चल गया तो अभी आपको सब कुछ पता चल जाएगा। अब आपको पुनः पुनः जो आपका समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज वी सी डी में, ठीक है, अब यहाँ फिर से आप टेन का मान लगाओ, यानी कि टेन तो टेन आप लगाओगे tan V V and V C D में, तो टेन बराबर आपका लंब बटे आधार होता है, तो लंब बटे आधार। अब आपका पूरा पता चल जाएगा, लंब में एक्स का मान हमें पता चल जाएगा। तो टेन तीस डिग्री है, टेन तीस डिग्री इक्वल टू एक्स बटे आपका पचास रूट थ्री है, पचास रूट थ्री। अब यहां से इसका जो, इसका मान क्या होता है, अब भाई थोड़ा सा हमें गैप चाहिए, इधर समझो, यहाँ देखो tan तीस डिग्री का मान भी होता है one upon under root three. अब देखो यहाँ, अब यहाँ x बटे पचास बटे अंडर रूट थ्री, ठीक है, x बटे पचास अंडर रूट थ्री। अब यहाँ से अगर हम लोग x, केवल x देखें तो x बराबर आपका आएगा पचास है, ये पचास root three into one upon root three. यहाँ से ये आपका पूरा सॉल्व करने के बाद इतना आएगा, ठीक है, पचास root three into one upon root three, क्योंकि मैंने x को इधर ले आया तो आपका ऐसे अगर आएगा तो यहाँ फिर x बराबर हमें x का ही मान ज्ञात करना है, तो यहाँ आपका हो जाएगा पचास बटे थ्री, और पचास बटे थ्री को हम लिख सकते हैं सोलह, यानी कि सोलह सही दो बटे तीन मीटर। तो यहाँ से आपका x का मान यही आया है और x की ऊंचाई इतनी है, यानी कि भवन की ऊंचाई इतनी है। तो यहाँ से हम लोगों ने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखा, ठीक है, जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे, फिर मैंने और भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन समझाया, अतिलघुत्तरीय प्रश्न भी देखे, बहुत सारे अतिलघुत्तरीय प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न भी देख लिए और फाइनली दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी देख लिए। यहाँ से जितने क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे वो मैंने आपको बता दिया। और आपकी बारी आती है, आपको वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ, ताकि हमारा ये वीडियो आप लोगों को ज़्यादातर आपको फायदा पहुंचा सके। और अगर आप लोग इस वीडियो को लाइक करोगे तो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है और आप लोगों के लिए और अच्छे अच्छे वीडियो बनाने के लिए। तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नया हो सब्सक्राइब कर लो, और हाँ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना ताकि वो भी इस वीडियो का आनंद ले सकें। तो चलो फिर मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।